SplrltUaL WoRlD में आप सभी का स्वागत है। फूहड़ का पौधा सपने में देखना, यह एक अशुभ सपना होता है। हमें सपने क्यों आते हैं, इसके पीछे कारण होता है। हमारा जो शरीर होता है पंच महाभूत तत्व क्षिति जल पावक गगन समीरा से मिलकर बना हुआ होता है और इसे ही प्राण शक्ति बोलते हैं। प्राण शक्ति के ऊपर में आत्मा का वास होता है। जब हम निद्रा अवस्था में होते हैं तो हमारा शरीर सो जाता है, परंतु हमारी आत्मा जागृत अवस्था में रहती है। हमारी आत्मा के कारण हमारी जो बुद्धि होती है, जो तीन तरह की होती है, चेतन, अवचेतन, अतिचेतन, जो हमारे द्वारा भूतकाल में किए गए कार्य और वर्तमान काल में हम जो कार्य करते हैं उसको जोड़कर एक समुचित फल स्वप्न फल के माध्यम से बताने की कोशिश करती है कि हमारे आने वाला भविष्य कैसा होगा। अगर हम अच्छे कर्म करते हैं तो अच्छे स्वप्न फल आते हैं, बुरे कर्म करते हैं तो बुरे स्वप्न फल आते हैं। तो सपने में फूहड़ का पौधा देखना, यह एक अशुभ सपना है। आने वाले समय में किसी कार्य को लेकर आपको निराशा महसूस होगी, दुखों में वृद्धि होगी और साथ में आपके शारीरिक कष्टों में भी वृद्धि होगी। तो कुल मिलाकर यह एक अशुभ सपना है और इस अशुभ सपना के नकारात्मक प्रभाव को ख़त्म करने के लिए आपको गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए या शिव जी के पंचाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करना चाहिए, ताकि इसके नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन में कम पड़े या पूर्णतः खत्म हो जाए और आपका भविष्य अच्छा हो। अगर यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ SplrltUaL WoRlD को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए और कमेंट के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए कि यह वीडियो कैसी लगी आपको। और सपनों के बारे में और अधिक जानकारी के लिए प्लीज़ SplrltUaL WoRlD चैनल में जाइए और वहाँ बहुत सारे सपनों का मीनिंग बताया गया है। आप उन सपनों के मीनिंग देखकर लाभ उठाइए। आप सभी को ईश्वर सद्बुद्धि दे, सद्मार्ग प्रदान करे और आप अच्छे कर्म करें हमेशा। धन्यवाद।